अब दिल्ली शराब घोटाला मामले में सीएम अरविंद केजरीवाल की जमानत पर रोक लगी तो सियासत गर्मा गई। दरअसल गुरुवार रात को केजरीवाल को निचली अदालत से जमानत मिल गई थी, जिसके बाद आम आदमी पार्टी जश्न मना रही थी।
लेकिन शुक्रवार को एक खुशी तब दुख में बदल गई जब हाईकोर्ट की वेकेशनल बेंच ने ईडी की याचिका पर सुनवाई करते हुए Rouse Avenue Court के फैसले पर रोक लगा दी और केजरीवाल की रिहाई नहीं हो पाई। हाईकोर्ट ने कहा कि वो आदेश दो तीन दिनों तक सुरक्षित रख रहे हैं,
क्योंकि कोर्ट सारे रिकॉर्ड देखना चाहती है। ऐसे में माना जा रहा है कि केजरीवाल की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। वहीं मामले को लेकर अब बीजेपी और आम आदमी पार्टी आमने सामने है। आप इसे बीजेपी की साजिश बता रही है।
तो बीजेपी का कहना है कि बेल पर खुश होने की जरूरत नहीं है क्योंकि बेल किसी को भी मिल सकती है।
नियमित जमानत का जब आदेश आ गया तब तो कम से कम भाजपाइयों को शर्म करनी चाहिए कि आप ईडी को बिना ऑर्डर के दौड़ा दिए आप हाई कोर्ट। अब इस आदेश के बाद पूरी की पूरी भारतीय जनता पार्टी को खामोश होकर अरविंद केजरीवाल और आम आदमी पार्टी से माफी मांगनी चाहिए और चोरी और बेईमानी और भ्रष्टाचार भाजपाइयों ने किया है। किसी न्यायालय के आदेश की कॉपी तक नहीं मिली, आदेश में क्या लिखा है ये जज साहब को मालूम ही नहीं है, ईडी को भी नहीं मालूम है, और उससे पहले ईडी हाई कोर्ट पहुंच गई कि साहब केजरीवाल की रिहाई पर रोक लगाइए।
देखिए, वैसे आम आदमी पार्टी के जो ये मूर्खों का गैंग है ना, वो इस समय अब मानसिक रूप से दिवालिया हो चुका है। मुखिया जेल में है और इतना घिनौना केस में जेल में है, शराब के घोटाले में जेल में है। उन लोगों को बेल भी लगती है कि बरी हो गए। किसी को बेल मिल भी जाए तो क्या वो अपने आरोप से बरी हो गया? बिल्कुल नहीं। कई ऐसे मामले देश में हुए हैं जहां लोगों को टेम्प्रोरी बेल मिलती है, बेल is temporary process, और उसके बाद आजीवन कारावास हुआ। कितने लोगों को भयानक भयानक सजाएं हुई हैं। तो बेल को ये लोग इतना एंजॉय कर रहे हैं।